मेरे साथ बोलिए भारत मता की अरे भाई मैं बीटी आर्ग शेत्र में आया हूँ एसी आवाज होगी क्या एक साल हो गया सान्ती समझोते को मोदी जी के आशिरवात से पूरे ख्षेत्र को अब सान्ती और विकास मिलने वाला है मोदी जी दिल्ली में है उन तक आवाज जानी चाहिए मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए उठाईए दोनों हाथ अंत तक सभी लोग दोनों हाथ उठाए और विकास और सान्ती की मुठी भींचिये और प्रचंड वाज से बोलिये भारत मता की भारत मता की भारत मता की मन्च पर उपस्तित असाम के लोग प्रिय मुख्य मंत्री श्रीमान सर्वानन सोनवाल जी असाम के वीच्ट और स्वास्त मंत्री मेरे मित्र श्रीमान हैमंत विश्व सर्मा जी यह हमारे सांती समझोते के एक प्रमुख सिल्पकार और अब आपके चुने हुए सी एम है ऐसे प्रमोज बोरो जी हमारे असाम भारतिय जनता पार्टी के द्यक्स श्री रंजीत दास जी भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री उपाध्यक्स रसाम के प्रभारी स्रीमान वैजंत पांडा जी सांसद नाबा सरन्या जी पल्लव लोचंदा जी मेरे मित्र और पूर्व सांसद विश्व जीत देमारी जी उर्खाउं गोरा ब्रामा जी गोविन जी सी जिस्नु बरुवा जी बासकर जोती महंता जी सी दर्थ सिंक जी हमारे विदायक स्रियसोक सिंगल जी सी डिपेंट बोरो जी सी लाउरेंस इसलरी जी और आज इस इत्यासिक दिन पर गिंती न हो सके इतनी संख्या में उपस्तित बोरो क्षेत्र के मेरे प्यारे भाई और बैनों को मैं प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआज करना जाता हूँ मित्रो आज इस इत्यासिक रेली में मैं पूरे देश को आपके माध्यम से कहना जाता हूँ मेरे राजनितिक जीवन में मैंने बहुत रेलिया देखी हैं इससे बड़ी भी रेलिया देखी यह संबोधित की है मगज आज इस्रेली को संबोधित करते हुए मेरे मन को अपार सांटी का नुभाव हो रहा है क्योंकि आज से ठीक एक साल पहले देश के प्रदान मंत्री जी के नेत्रुतों में बोडो सांटी समझोता हुआ और बोडो सांटी समझोते ने प्रदान मंत्री जी ने एक निर्देश दिया कि पूरे उत्तर पुर्व में जहां जहां असांटी है इंसर्जन्सी है सभी लोगों के वार्ता करिये और उनके साथ सांटी का रास्ता प्रसस्त करिये और मित्रो मुझे कहते हुए आनंड है कि जो बिटी आर्क से तरका सांटी समझोता हुआ मोदी जी की अगुवाई में उसको एक साल आज पुरा हुआ है आपका चुनाव भी समाप्त हो गया है और सांटी के एक नए यूग की शुरुवात हुए मित्रो सालों से चली आई समस्या जिसने पांच हजार से ज्यादा लोगों की जान ली मोदी जी के द्रट निश्चाई और मोदी जी के मार्दर्शन और हमारे प्रमोज जी के इनिस्येटिव के कारण आज एस समस्या सांट हो गई है और आने वाले अनेक सालों तक एह हमारा बोडो क्षेत्र विकास के रास्ते पर आगे चल पड़ेगा मित्रो आज मोदी जी के प्रतिरिदिये नाते भारत के गुरू मंत्रिये नाते मैं आप सभी को विश्वास दिलाने आया हूँ के बोडो सक छेत्र जो कभी रक्त रंजीत उवा करता था हथियार उठाने वाले लोग यह हथियाय करते थे अफरन करते थे आज मैं आपको विश्वास दिलानाते हूँ कि कुछ ही सालों में पूरे असाम में सबसे विक्षिट क्षेत्र, यह हमारा बोडो क्षेत्र होने वाला है मित्रो, सबसे विक्षिट क्षेत्र होने, और इसलिए मैं आज जब बोडोफा उपेंद्रनाद ब्रह्मा जी की मूर्ती को पूस्ट पचड़ा रहा था, तो रूपनाद ब्रह्मा जी और उपेंद्रनाद ब्रह्मा जी को उन्होंने जो सपन देखा था, इस स्चेत्र के विकास का, इक स्चेत्र में सांती का, इक स्चेत्र में आपके अधिकारों का, उसको मैं साकार होते हुए देख रहा हूँ, इसलिए मैंने कहा, मेरे मन को अपा सान्ति दूसरी सान्ति का विशय है इक सेत्र में मैं कई बार आया हूं कई रेलिया की है चुना में भी की है पहले भी की है परंतुमित्रों जहां बोडो और नौन बोडो दोनों उपस्तित हो यह पहली रेली है और इसलिए भी यह रेली का महत्व है यहां बोडो भी है नौन पिलाये था, बोडो नोन बोडो को, यह सब को यह संदेश, कि बोडो भी यहां के है, नोन बोडो भी यहां के है, सब असाम के पूत्र है, सब भारत मा की संतान है, सब मिलकर इस देश को आगे बढ़ाएंगे, असाम को विकास के रास्ते पर ले जाएंगे, पुर्य असाम के अंदर इस प्रकार का जहर फेला कर जिनों ने सान्ति का भंग किया था उनको आज ये रेली इसका एक जवाब मित्रो एक इत्यासिक बोडो समझोता 27 जन्वरी 2020 के दिन देश के प्रधान मंत्री मोदी जी के नेत्रूत में हुआ मुझे उसमें उपस्तित रहने का सौभाग्य मिला था और उस वक्त जो बाते हुई थी लिखित में और मौखिक मैं आज आप सब के सामने इसका कमिट्मेंट दोहरा ने आया हूँ कि भारत सरकार वो सारे वादों को पूरा करकर आपके विश्वास को पूरा करेगी मित्रो असाम सरकार ने भी हमारे मुख्यमंत्री सर्वानन जी और भाई हैमंत विश्व सर्माने भी इस समझोते के लिए बहुत अच्छा प्लिट पर्म तैयार करने का काम करा और मैं आज भी सभी लोगों को कहना चाहता हूँ कि ये जो वादे किये गए हैं वो हमारे प्रधान मंत्री जी के पूर्वत्तर के विकास के विजन के लिए इसका एक हिस्सा है और इसको पूरा करना हम सब का लक्स है मित्रो प्रधान मंत्री जी ने नकेवल आसाम पूरे पूर्वत्तर क्षेत्र के अंदर जो इंसर्जंसी हुई है उसको एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक समाप्त करने की सुरुवात की है और इसका सुभारम ये बोडो सांती समझोते से हुआ है इसके बाद ब्रू और रियांग के सेटलमेंट का प्रहास किया गया आठ अलग-अलग हत्यारी ग्रूपों ने हमारे मुख्यमंत्री के सामने 700 लोगों ने हत्यार डालकर सान्ती का रास्ता प्रसस्त किया और ये सारी प्रक्रिया विकास के रास्ते में हमें ले जाने वाली है क्योंकि मोदी जी ने जो न्यू इंडिया की कल्पना की है आत्म निर्भर भारत की कल्पना की है वो कल्पना न्यू बोडो लेंड और आत्म निर्भर बोडो क्षेत्र के लावे समाप्त नहीं हो सको इसलिए हमें इसके सामने जाना है मित्रो आज हिंसा का यूग समाप्त हुरा है और सांती का यूग शुरू हुरा है मैंने जैसे कहा ब्रूरियांग समझोता आठ उग्रवादी घृपों ने 700 लोगों ने करिब करिब हतियार डाले और जम्मु कस्मीर के अंदर भी धारा 370 और 35 को उखाड कर हमेशा के लिए आतंकवाद को निर्मूल करने का काम देश के प्रधान मंत्री में कुए कहते जे वहाँ यह हो जाएगा वो हो जाएगा रत रंजीत हो जाएगा जम्मु कस्मीर मित्रो मैं आज आपको बताने आया हूँ कि अभी अभी वहाँ पंचायत के चुना हुए पूलीस को पूरे जम्मु कस्मीर में एक भी गोली नहीं चलाईनी पड़ी और सांती पूर्वक्सम यह हुआ यहाँ पर भी चुनाऊ हुआ असी प्रतिसत से ज्यादा वॉटिंग हुआ जिसने जिसको वॉट देना था उसको वॉट दिया मगर कहीं पर भी हिंसा नहीं हुई एक भी बूत पर पूलीस को गोली नहीं चलानी पड़ी मैं मानता हूँ यह हम सब का संयूक्त विजय है सां आती का विजय है मित्रों और भारत की जो परंपरा है उसको आगे बढ़ाने का काम है मित्रों चुनाऊ को जिस प्रकार से हमने संपन कराया है मैं आज आपको विश्वास दिलाने चाहता हूँ यह UPPL और BJP का जो घठ बंदन हुआ है प्रमोजी एंडिये में आये है यह प आपका विकास का रास्ता आगे बढ़ाने वाला है मित्रों NDA में UPPL का आना और यहां UPPL BJP की साजा सरकार बढ़ना वो बताती है कि आने वाले दिनों में पूर्ण बहुमत के साथ भारतिय जंता पार्टी की सरकार आसाम के अंदर बनने वाली है यह इसका ट्रेलर है ट्र कॉंग्रेस पार्टी अपने काल खंड के अंदर सांती नहीं ला सकी विकास नहीं ला सकी वो आज हमें सला दे रहें मैं पूछना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी को इतने सालों तक असाम रक्तर अंजीत रहां यह मेरा बोडोक सेत्र रक्तर अंजीत रहां क्या किया आप बहुत हो गया है लड़ाई जगड़ा अब विकास के रास्ते पर हमें आगे बढ़ना है और मित्रो मैं आज आप सबको अपील करने आया हूँ कि जैसे सेमी फाइनल जीता है फाइनल मैच भी उसी तरह से जीतना है जरा मुझे बताओ जीतना है ना सब लोग सहमत है ना मित्रो ये रास्ता जो सान्ती का प्रसस्त हुआ है वे पूर एक सेत्र को विकास के रास्ते पले जाने वाला रास्ता है और मित्रो कॉंग्रेस पार्टी ने भी कई समझोते की मगर समझोते कभी समाप्त नहीं होते उनकी अनुपालना नहीं होती वादे तो बहुत करते थे व अगर मैं आपको बताता हूँ, ये नरेंद्र मोधी सरकार है, जो वादे प्रदान मंत्रिक करते हैं, उसी को अपने ही कालखंड के अंदर सबाप्त करते हैं। ये बोडो सांती समझोता करकर प्रमोध जी मेरी ओफिस में आये थे और उन्होंने मुझे कहा कि सारी चीजों का अनुपाल न होना चें। और मित्रो मैंने उनको वादा किया था कि हम चुनाव के पहले पहले इस सारी चीजों को समाप्त करकर आपके लिए और बोडो क्षेत्र के लिए सांती का काम करेंगे। मित्रो आज मुझे कहते हुए हर्स रो रहा है जब एक साल समाप्त हो रहा है बीटी एडी के आसपास के लिए जो बोडो संगोठन की मांग थी कि जन जातिये बहूलिया आबादी वाले गाओं को बोड़े अक्षेत्र के अंदर समाप्त हो रहा है और साठ सितों तक ले जा साठ सीटे बनाने के लिए भी विचार की जाए और इसके लिए एक आयोग का घठन काम करने का काम हमने समाप्त कर दिया है यह आयोग अब आसपास के गाओं का सर्वे कर करें नहीं नहीं करेगी बीटी एडे को बीटी आर के रुप में नाम करने का मांग था उसको भी कर दिया गया है और यह फूरा अक्षेत्रा अब बीटी आर के नाम से जाना जाएगा बीटी आर के बाहर रहने वाले बोडो गाओं के विकास के लिए बोडो कचारी वेलफेर काउंसिल का भी स्थापना कर दिया गया है जो छुटपुट छुटपुट बोडो भाई रहते हैं उनके विकास के लिए भी असाम सरकार चिंटा करेगी और बीटी सिव और बोडो काउंसिल वेर्फेल काउंसिल के प्रतिनिद्यों को सामिल करकर एक सलाकार समीती बनाने का भी काम कर दिया है नए प्रदों का सुजन और खाली प्रद है इसकी भरती के लिए असाम के मुख्यसचिव की अध्यक्सा में एक कमिटी बनाई गई है जिसमें गुरू विपाक के भी प्रतिनिदी होगे और बित्रों सबसे बड़ी बात है कि आत्मसमरपन करने वाले सभी सरणार्थियों को चार लाख रुप्य की जो सहाय देनी थी आज आपके सामने भी उसका चेक देने की सुरुवाद भी भारती जनता पार्टी की सरकार ने करी है बोडो भासा को सन्मान देने का हमने वादा किया था असाम के मुख्यमंत्री और हैमन विश्वसरमा बैठे हैं असाम सरकार ने राज्य की सहर आज बासा का दर्जा बोडो लेंग्वेज को दे कर आज वर्षो पुरानी मान समाप कर दिया बोडो मिडियम के स्कूल खोलने के लिए भी अलग डाइरेक्टरेट स्थापना करने का काम सुरू कर दिया गया है और डाइरेक्टरेट को निर्देशालाई को स्थापित भी कर दिया गया है असाम सरकार, उदुलगडी, बक्सा और चिरांग में त्रीन मॉडेल डिग्री कॉलेजों की भी स्थापना कर रही है हमारा एक और वादा हमने पूरा कर दिया है बोडोफा उपहंद्रनाज ब्रह्मा के नाम पर उत्कुरूष्ट सांस्कुरूतिक परिशर इसकी स्थापना की भी प्रक्रिया हो गई है चुनाव के पहले पहले इसकी स्थापना को भी हम परिपत्रीत करकर उपहंद्रनाद ब्रह्मा को सद्धान जली देने का काम करें मुझे कोहस्रा करते हुए बहुत आनन्द हो रहा है मित्रो के 500 करोड रुपे सिर्फ बोडो क्षेत्र के रोड नेटवर्क के लिए आबंटित किये गए है और ये रोड का जाला समग्र बोडो क्षेत्र को विकास के रास्ते पल ले जाएगा मित्रो पोडो समझोत्य में 5000 करोड का जो पैकेज निर्धार्दित किया गया था इसमें सारी मांग होने के बाद उपर मेंने जो किना है उसके अलावे 750 करोड रुपिया और उसकी 65 योधनाओं को हमने चालू कर दिया है और उसमें से 570 करोड रुपिया अलग से आबंटन भी हो चुका है मित्रो मैं यहाँ पर आज वादा करने आया हूं कि बोडो जन जाती के हर अधिकार को बोडो संस्कूर्ति को बोडो भासा को हम सुरक्षित रखेंगे इसका संद्रक्षन भी करेंगे इसका संवर्धन भी करेंगे और उसको आगे भी बढ़ा है क्योंकि नर और सबका विश्वास यही एक मंत्र है जो भारत को आत्मनिर्भर बना सकता है और प्रदान मंत्री जी का सीधा ध्यान है बोडो समझोते का अमल कैसे हो रहा है और मैं आपको फिर से एक बार कहना चाहता हूं कि आर्थिक सांस्कूर्तिक सेक्षनिक हर प्रकार की प्रगति क को हम सुनिश्चित करेंगे और साथ ही साथ आपके राधनितिक अधिकारों का भी सुरक्षा हम करेंगे उची स्थान बोडो लेंड के हमारे प्रतिनिद्यों को असाम सरकार के अंदर भी मुलिगा मित्रों असाम के अंदर 2014 में भारती अजन्टा पार्टी की सरकार बनी और उसके साथ ही सांती, विकास और रोजगारी के एक नए यूग की सुरुआ चाहिए असाम के अंदर सालों से, अलग-अलग नाम से यूवाओ को गुमराह किया जाता है, कभी संस्कूर्टी की बात करते थे, कभी भासा की बात करते, कुछ नहीं होने वाला है असाम की संस्कूर्टी और भासा को आप से ज़्यादा सुरक्षित करने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी, इसका ठेका किसी एक पार्टी का नहीं और ये कॉंग्रेस पार्टी सालों तक असाम को रक्तर अंजित करती रही और अलग-अलग प्रकार के आंदोलन करती रही। विकास आसाम का हुआ है और ये सांती प्रक्रिया के लिए है। आज भी मैं कहना चाहता हूं कि आसामी नोन आसामी बोडो नोन बोडो ये जगडे खड़े करने वाले लोगों को पहचान लीजिए। ये हमारे विकास के लिए नहीं कर रहे हैं। रादमित्रीक रोटिया सेखने के लिए कर रहे हैं। और समय आ गया है कि आसाम की जनता को ऐसे लोगों को सबक सिखाने है। मित्रो, कल ही प्रजानमंत्री आयत लगबग 106,06,06,06 जमिन के पटो का वित्रण किया। हमारे प्रमोजी ने भी यहाँ पर वो पटो का वित्रण किया। और मित्रो, जीस प्रकार से कोवीड महामारी का असाम सरकार ने सामना किया है। मैं रदय से मुख्यमंत्री सर्वानन सुरवाल और स्वास्तमंत्री हमंत्र विश्वसर्मा को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ कि इस विकट लडाई को बहुत अच्छे तरिके से द नीचे मृत्युदर लाना बहुत कठीन माना जाता है। और मुझे कहते हुए आनंद है कि आसाम का मृत्युदर पूरे भारत में सबसे कम बड़े राज्यों में 0.47% है, आधा परसंट से भी नीचे है। और जो लोग बिमार हुए, उसमें से 98 प्रतिसत, 98 प्रतिसत लोग आज स्वस्थ होकर अपने परिवार के पास लोट गए है, मैं फिर से एक बार आसाम के मुख्यमंटरी और स्वास्थमंटरी ये दोनों की जोड़ी को बहुत-बहुत बधाई देना चाहतूँ। मित्रों, टीका करण का जवास जहां तक सवाल है, धेर सारे कैंद्र बनाकर टीका करण को भी अच्छे तरीके से सुरू हो गया है, और आसाम को पूरे आसाम के अंदर, मोदी जी ने प्रदान मंत्री गरिब कल्यान ओधना के तहट अनाज बेदने का काम किया, धान बेजा, गेहू बेजे, दलहन बेजे, किसानों को तीन बार सहायता बेजी, फ्री घ एक एकाउंट में तीन बार पांसो पांसो रुपिया भेजा गया, और चार लाग कामगार जो बहार से आये थे, उसको असाम सरकार ने चार हजार रुपिया प्रती व्यक्ति दे कर उनके संकट के समय में सहायता की है, और जो विदेश में पढ़ रहे थे छात्र, उसको भी एक हजार अमिरिकन डॉलर की सहायता करने का काम एक भारती जनता पार्टी की आसाम सरकार ने किया है, मित्रो स्वास्त के ख्षेत्र में, गोहाटी में लगबग नया चिकिस्सा महाव विद्या लए, साथ सो करो, आंट सो करोड की लागत से, एक एम्स, टाटा ग्रूप के स कैंसर अस्पताल, धेर सारे काम यहाँ पर किये गए हैं, और सबसे बड़ा काम में यह कहना चाहता हूं, कि हमारा आसाम गैंडों से जाना जाता है, यह धरोहर है हमारी दुनिया भर के टूरिस्टों को यहाँ लाने की, सरवानन सोनवाल ने जंगल को घुस पिठियों से करकर गैंडों के सिकार पर कंट्रोल लाकर आज यह पूरेक सित्र को टूरिजम के लिए खुला है, असाम माला के तहत लगबग नेटवर्क को इंपरू करने का बहुत बड़ा भ्यान चलाया गया है, पूल और रिल्वे क्रोसिंग के लिए भी धेर सारे काम किये गए हैं, म अगर नरेंड्र मोधी सरकार न केवल आशाम पूरे उत्तर पूर्व के विकास के लिए कटी बद्र। मोधी जी स्वयम ए दो टम में मिलाकर 40 से ज्यादा बार उत्तर पूर्व का दोड़ा करे है, सबसे ज्यादा दोड़ा करने वाला प्रधान मंत्री अगर कोई है, तो हम प्रियनेता नरेंद्र मोदी मित्रों चौदवे भीत आयोग में जो ग्रांट मिली कॉंग्रेस के तेरवे भीत आयोग से 251 प्रतिसत ज्यादा ग्रांट दी कॉंग्रेस 90,000 करोड दी थी नरेंद्र मोदी जी ने 3,13,375 करोड रुखे दिये मित्रों डॉनर मंत्राले के ग्रांट में भी 65 प्रतिसत भुरुद्धी की गई सिक्किम में पॉक्यंग में 550 करोड का हवाई एड़ा असाम में ब्रंपुत्रनदी पर 6,000 करोड का बोगी बिल रेल सा सडकपूल कुमारगाट अगरतला के लिए नई रेल लाइन मिटर गेज को ट्रंक लिन से ब्रॉड गेज में बदलने के लिए 8,000 करोड तुरियाल जल्विद्ध्यूत्योद्ना मिजोरम 1400 करोड पारे जल्विद्ध्यूत्योद्ना अरूनाचल 1600 करोड त्रिपूरा गेज साधानें बिदली प्रंट 11,000 करोड एनेज 44 त्रिपूरा के अंदर 800 करोड अरूनाचल के अंदर चांगलोंग खौंस सडक साधे 400 करोड और आसाम में एनेज 37 में 400 करोड उप्या का ओर निवेश देर सारे काम नौर्थिश की सभी राधदानियों को रेल से जोडना हवाई माज से जोडना और इसके माध्यम से नौर्थिश का विकास करना मित्रो मुझे विश्वास है कि मोदी जी के नेत्रूत में जो सरकार बन रही है यहाँ पर भी आप भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनाईए भारतिय जनता पार्टी की डबल देकर सरकार इस सेत्र का दुरूद गती से बहुत स्पीर के साथ विकास करेगी और विकास के न इस समुचित विकास के माध्यम से यहाँ टूरीजम भी आएगा और हमने प्रमोद बोरो पर यहाँ की जन्ता ने एक बहुत बड़ा दाईद तो दिया है। मैं बोरो जी को कहना चाहता हूँ कि आप जरा भी चिन्ता मत करिये राज्य सरकार और केंद्र सरकार इस विकास एक सेत्र के विकास के लिए आपके पिछे चटान की तरह खड़ी है आप आगे बड़ी है। और सांती के यूग की जो सुरुवात हुई है इसको अगले चरण की में ले जाने का काम करिये। और बोडो लेंड के विकास को सुनिश्चीत करिये। मैं पूछना चाहता हूँ यहाँ उपस्ति सभी भाईयो बेनों को बताइए आप आसाम में फिर से भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनाने के लिए तैयार है। सुनाए नहीं पड़ता हाथ उपर करकर जोर से बुलिए तैयार है। और जोर से बुलिए तैयार है। तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए और विजय के संकल्प का मुठी बिंचिये और प्रचन्दा वाद से बुलिए बारत मता की बारत मता की बारत मता की वंदे। लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें।